गाइस, हम आज की इस वीडियो में सीखेंगे कि आधार कार्ड को Pan card से कैसे link करते हैं। अगर आपका आधार कार्ड Pan card से ऑलरेडी link है तो इसे कैसे चेक करें कि आपका आधार कार्ड Pan card से link है, और आधार कार्ड को Pan card से link करने का कितना charge लगता है, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और आधार कार्ड को Pan card से link करना कितना मैंडेटरी है यह भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए। अब हम जान लेते हैं कि Pan card को आधार कार्ड से link करने का कितना charge लगता है। Pan card को आधार कार्ड से link करने का हज़ार रुपये charge लगता है। अब हम जान लेते हैं कि Pan card को आधार कार्ड से link कराना ज़्यादा ज़रूरी तो नहीं है। अगर हमने अपना Pan card आधार कार्ड से link नहीं कराया तो कोई समस्या वाली बात तो नहीं है। हाँ जी, समस्या वाली बात है। आपको अपना Pan card Aadhaar card से link कराना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप नहीं कराओगे तो जो भी जो गवर्नमेंट से रिलेटेड वर्क हैं, जैसे कि आप अपना अकाउंट नहीं ओपन करवा सकते, आप जो आपका जो टीडीएस है वो डबल डबल charge होगा, और आपका जो आरटीआर जो फाइल करते हो वो वो फाइल नहीं कर पाओगे, टैक्स रिटर्न नहीं कर पाओगे, ये सारी चीज़ें नहीं कर पाओगे, और जो भी गवर्नमेंट से रिलेटेड वर्क हैं, जो भी कोई फॉर्म होता है वो फिल नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए आपको Pan card को आधार कार्ड से link कराना बहुत ही ज़रूरी है। और बहुत सारे वर्क हैं जो आपको यहाँ पे लिस्ट दिख रही होगी, ये सारे वर्क नहीं करा पाओगे आप। अब आप कैसे पता करेंगे कि आपका Pan card आधार कार्ड से link है या नहीं, तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे चेक करते हैं कि आपका Pan card ऑलरेडी link है या नहीं।
आपका Pan card आपके आधार कार्ड से link है या नहीं, इसको चेक करने के लिए आपको इनकम टैक्स की website पर जाना है और इस website का link आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब आपको चेक करना है कि आपका Pan card Aadhaar card से link है या नहीं, तो यहाँ पर एक link aadhaar status, यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आप, और यहाँ से अगर आपका link नहीं है तो यहाँ से आप अपने आधार कार्ड को अपने Pan card से link कर सकते हो, link आधार के link से। तो हम चेक करेंगे कि हमारा आधार कार्ड Pan card से link है नहीं, तो इस पे इस वाले link पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर और यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर फिल करना है। फिल करने के बाद व्यू link aadhaar status पे आपको क्लिक कर देना है। जैसा कि मेरा Pan card आधार कार्ड से ऑलरेडी link है तो यहाँ पे शो हो रहा है your PAN card is already linked to given Aadhaar. तो इस प्रकार से आप भी चेक कर सकते हो। अगर आपका Pan card आधार कार्ड से link नहीं है और कैसे link करें, उस वीडियो का link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए। तो चलिए मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।